अब से करीब चार महीने बाद 20 अप्रेल दोजा तेश को सूरे अपना सबसे विचितर रूप दिखाएगा एक दिन तीन तरीके के सूरे ग्रैन होंगे यानि आंशिक यानि की पार्शियल, पूर्ण यानि की टोटल और एनुलर इसे हाइबिड सूरे ग्रैन कहते हैं, यह गटना सो साल में कुछ बारी ही होती है, कुछ बार इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसकी गणा काफी कठीन होती है इसलिए इस गटना की संक्या या तैस संक्या बता अपाना वग्यानिकों लिए मुश्किल होता है जब बात सूरे ग्रहन की होती है तब तीन प्रकार के ग्रहन बताए जाते हैं आंशिक सूरे ग्रहन जो सब बें जादा होता है सबसे समाने सूरे ग्रहन होता है यह जब चंद्रमा प्रत्वी के किसी छोटे हिस्से के सामने आकर रोशनी रोकता है तब आंशिक सूरे ग्रहन कहलाता है दूसरा होता है एनुलर सूरे ग्रहन यानि जब चंदरमा सूरे के बीचोबीच आकर रोशनी को रोकता है तब चारों तरफ एक चमकदा रोशनी का गोला बन जाता है इसे रिंग ओफ फायर भी कहते हैं तीसरा है पूर्ण सूर्य ग्रहन यानि जब चंदमा पूरी तरेके से सूर्य को डख लेता है। सूरे का mixer होता है इसके बाद यही प्रक्रिया पलट जाती है इसलिक दुनिया बर के लोग एक ही समय अलगले प्रकार की सूरे ग्रायन देखेंगे यानि अगर आप सूर्ययदे के समय डेखने को मिल सकता है अगर दोपयर में प्रत्वी पर आपकी स्तितिपन निर्बऋ करेगा। आपको दोनों ग्रहेंड देखनें को नहीं मिलेंगे यानि आप hybrid सूरे ग्रहेंग्ड नहीं पाएंगे बस ध्यान इस बात का रखना होगा कि किसी भी सूर्य ग्रहन को देखते समय आप उसे खुली आँखों से ना देखें काला चश्मा या फिर खास यंद्रों के मदद जरूर लें आखिर क्यों होता है हाइबिर्ड सूर्य ग्रहन चंद्रमा लगता प्रत्वी के चार तब पूर्य ग्रहन लगता है जब वह सूर्य और धर्ती के मदधे में आता है लेकि उसकी दूरी प्रत्वी से ज़्यादा होती है तब उसकी चाया छोटी होती है ऐसे में एनुलर सूर्य ग्रहन बनता है लेकिन हाइबिर्ड सूर्य ग्रहन के समय चंद्रमा की धर्ती से द पूण सूरे ग्रैंड लगता है लेकिन दूसी तरफ जहां छाया और योग्यिंद nesse के पॉइंट सुदूर समध्र में में इसलिए सब को यह दिखेगा नहीं पश्यमीं उस्टीलिया के साउथ माउथ प्राइदी पर एक मिनट के लिए दिखेगा तीमॉर्ड लेस्टे में एक मिनट 14 सेकंड और वेस्ट पपुआ में एक मिनट 9 सेकंड वैबी पूर्ट सुर्य ग्राइड के ठीक पहले और इसके ठीक बाद जब बेलीज बीट्स बनते हैं पेलीज बीट्स अंग्रेश कोगोलवित फ्रांसिस बेली के नाम पर रखा गया है इन्हों है सबसे पहले 800 में देखा था यह सूर्य की उस रोष्णी का गेरा होता है जो चंदर्मा की घाटियों से चंड कर दिखाई देता है इस समय सूर्य एकदम दियंगी दिखता क्योंकि चंदर्मा उसके बराबर के आकार का दिखने लगता है वैस सूर्य की रोष्णी को पुईतेगे से धक देता है आम तोर पे हर साल 2-5 सूर्य ग्रायन होते हैं 21 सधी में 3.1% सूर्य ग्रायनी हाइब्रेट थे यानि कुल 224 में सिर्फ 7 सूर्य ग्रायनी हाइब्रेट थे इस झाल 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 झाल